मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात ने कहा है कि चांद सितारे वाला हरा जंडा मुस्लिम ली और यह हरा वाइरस इस देश के विभाजन का कारण है इस वाइरस का शिकार, कॉंग्रेस, सपाब, बसपा, गडपनन और पूरा विपक्ष है यह जानते हुए भी कि यह वाइरस भारत की एकता और अखंड़दा के लिए खतरनात है कॉंग्रेस के घोशना पत्र में तो कॉंग्रेस का हाथ और देश द्रोहियों का साथ साथ दिख रहा है मुख्यमंत्री योगी आदेतिनाथ मंगलवार को पांच कालिदास मार्क्स छित अपने सरकारी आवास पर पत्रकारों से बाचीत कर रहे थे उन्होंने कहा कि केरल में कॉंग्रेस का उस मुस्लिम लीक के साथ गठपननन है जो देश के विभाजन का कारण बना केरल की एक लोग सभा सीट पर कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी ने कि नामांकन के दिल रोड शो में भी यही वायरस दिखा करीब देड़ दरजन भाजपा सांसदों के टिकेट काटने से उत्पन चुनोतियों पर योगी ने कहा कि भाजपाने में सब कुछ शांती पून ढंग से चल रहा है यह संगठन की प्रक्रिया का हिस्सा है उमा भारती और कलराज मिश्ट्री समेथ कई लोगों ने खुद ही चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया ऐसे लोगों की सेवा अन्यत्र ली जाएगी कुछ टिकेट एंटी एकनोमिक्स सी के चलते भी काटी गई है योगी ने कहा कि गोरखपुर देवरिया समेथ सभी बीच बची सीटों पर एक दो दिन में उमीद्वार घोशित कर दिये जाएंगे योगी ने दावा किया कि पहले और दूसरे चरण की सभी सीटे भाशपा ही जीतेगी रालोद मुखिया अजीत सींग पर योगी खूब बरसे उन्होंने कहा कि अजीत सींग और जयन चौधरी दोनों हारेंगे क्योंकि हर व्यक्ति जानता है कि चुनाव जीतने के बाद बाप पूत पांच वर्ष तक दर्शन नहीं देंगे मुझपर नगर दंगे में दोनों जाट लड़ने मारने पर उतर गए थे दब अजीत सींग कहां थे बागपत में छह बार जीते लेकिन विकास डौक्टर सत्यपाल के सांसद बनने के बाद हुआ चौधरी चरण सिंग की विरासत को सबसे ज्यादा आहत अजीत सीक और जयंत ने किया